नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूं वो स्टॉक अगर आप पिछले एक साल में देखेंगे तो दो तरह से इसने अपने निवेशकों को मौका दिया है। पहला उन निवेशकों के लिए जो स्टॉक से एग्जिट करना चाहते थे। 23 मई 2023 को इस स्टॉक ने अपना, आप इसी के आसपास आप दो चार दिन ऊपर नीचे कर लीजिए, इसी के आसपास स्टॉक ने अपना 52 वीक हाई लगाया और लगभग 500 के भी ऊपर लेवल को तोड़ा, लगभग 509 रुपीस जो इसका 52 वीक हाई है। वहां से स्टॉक ने फिर 40% की एक ट्रेमेंडस गिरावट दिखाई। वहां से स्टॉक ने फिर एक जंप दिखाया लगभग थर्टी टू थर्टी फाइव परसेंट का और 400 के आसपास टच किया। और इतना ही नहीं, स्टॉक ने दो बार 400 के लेवल को टच किया। अब उस समय अगर आपको याद होगा, मैंने जब भी अडानी विल्मर में वीडियो बनाया, मैंने कहा है देखिए जिन्हें भी एग्जिट होना है यही मौके हैं एग्जिट होने के। और जो सबसे लेटेस्ट मौका अडानी विल्मर में दिया था वो थोड़े दिन पहले, थोड़े आप कह सकते हैं थोड़े दिन नहीं कहना चाहिए, थोड़े हफ्ते या एक आध दो महीने पहले ही दिया था, जब स्टॉक ने एक थोड़ी जंप दिखाई दी। और उस वक्त भी मैंने वीडियो बनाए कहा था अडानी विल्मर में कि भाई अगर एग्जिट होना है, शॉर्ट टर्म के लिए आए थे तो स्टॉक से निकल जाइए, क्योंकि मुझे ऐसा कोई भी ट्रिगर, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं दिखती कि स्टॉक को यहाँ से बहुत ऊपर लेकर के जाए। क्योंकि समझिए उस समय एक तो बाजार बहुत लो था, ठीक है, देखिए बाजार भी स्टॉक जब एक रैली दिखाए, आप कह सकते हैं जब स्टॉक में एक बहुत ही ट्रेमेंडस बुल रन चल रही रहती है तो गधे घोड़े बिल्ली सब भागते हैं दोस्तों, ठीक है। ये, ये मतलब आप कह सकते हैं मैंने किसी एक वीडियो में सुना था ये बात, तो उसी को रिपीट कर रहा हूँ, ये मेरी लाइन नहीं है, लेकिन मुझे अच्छी बहुत लगी थी। और उसके बाद जब दबाव आया, जब आप कह सकते हैं गिरावट आई, तो Adani Wilmar as a valuation इतनी ज़्यादा मुझे अनरीजनेबल लगती है उस समय दोस्तों कि बाजार की गिरावट के साथ ये गिरावट होनी ही थी। बीच बीच में कुछ दो चार न्यूज़ आई, इसके ऊपर भी बहुत सारी comment थी कि भाई इसके ऊपर भी एक बार वीडियो बना दीजिए, या अडानी विल्मर में करना क्या है। और जो लेटेस्ट क्वेश्चन आया था कि भाई क्या 300 का लेवल फिर से टूटने वाला है, तो मुझे लगा अब अडानी विल्मर में एक वीडियो ज़रूर से ज़रूर बनाना चाहिए। तो यदि आप अडानी विल्मर में निवेशित हैं या निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत बहुत ज़्यादा काम आने वाला है दोस्तों। बट आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, चैनल में पहली बार आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और अगर कुछ भी नहीं तो आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव तो ज़रूर लगेगा, ये बात की मैं गारंटी देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि लेटेस्ट न्यूज़ जो आ रही थी वो है कंपनी जो है वो स्पाइस बिजनेस में वापस आने वाली है। आपको समझना ही पड़ेगा कि स्पाइस बिजनेस एक बहुत ही बड़ा बिजनेस है, और जब मैं बहुत बड़ा कहता हूँ आपको एक बात समझनी पड़ेगी, आज भी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं बिजनेस लाइन का एक आर्टिकल पढ़ रहा था, जो स्पाइस मार्केट है हमारे भारत में वो 60% आज भी अनऑर्गेनाइज्ड है। जी हाँ, 60% आज भी अनऑर्गेनाइज मार्केट शेयर है दोस्तों। हाँ, आप देखेंगे एवरेस्ट, एमडीएच ये आपको हर जगह मिल जाएंगे, और एमटीआर के नाम के जो दोस्तों हैं वो भी अब नॉर्दर्न इंडिया में काफ़ी अच्छी पैड बना रही है, जो सदर्न इंडिया की कंपनी है। तो दो चार नाम आप कह सकते हैं कि जो पूरे ऑल ओवर इंडिया में आपको मिलेगी, ठीक है। और यही कारण है कि अडानी विल्मर ने ये कहा है कि भाई देखिए हम स्पाइस बिजनेस में आने वाले हैं, क्योंकि आपको पता होगा भारत सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है और कहा यह जा रहा है कि लगभग 36 बिलियन डॉलर का मार्केट शेयर होने वाला है आने वाले चार सालों में स्पाइस बिजनेस का। और उनका ये कहना है कि भाई हम जो ये एक्विजिशन करेंगे, एक तो ये लोकल ब्रांड होगा, और लोकल ब्रांड नहीं मैं कहता हूँ दोस्तों तो रीजनल ब्रांड कहना चाहिए, ना कि लोकल ब्रांड। तो जो वो रीजनल ब्रांड होगा, और जहाँ तक बात चल रही है और जहाँ तक लग रहा है दोस्तों, कंपनी ने भी कहा है कि हम जो एक्वायर करेंगे वो सदर्न इंडिया से ही करेंगे। और अगर आप स्पाइस में खरीद रहे हैं तो आपको मोस्ट प्रॉब्ली सदर्न इंडिया की ही कंपनी का एक्वायर करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये बातें हो गई आप कह सकते हैं कंपनी को लेकर के, इनके आप कह सकते हैं स्पाइस बिजनेस में कैसे आने वाली है। बट अभी ऐसी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है कौन सी खरीदारी होने वाली है, क्या ब्रांड है, कितने का एक्विजिशन लगेगा। बट हाँ, ये फॉर श्योर है कि कंपनी आने वाले समय इसमें फॉरे करने वाली है। ये बात हो गई उस सवाल की भाई आपका स्पाइस बिजनेस में क्या चल रहा है और अडानी विल्मर कैसे आएगी। अब बात कर लेते हैं विल्मर इतनी ज़्यादा आप कह सकते हैं अपने पोर्टफोलियो बढ़ाने के चक्कर में क्यों है। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ अभी समझा दूं। आपको पता होगा आईटीसी, भले उसका बिजनेस बहुत इधर ज़्यादा है कि भाई कंपनी एग्रीकल्चर में भी है, कंपनी आप कह सकते हैं होटल बिजनेस में है, इन्फोटेक है और टोबैको बिजनेस में है, बट जो सबसे बड़ा रेवेन्यू आता है वो टोबैको से आता है। और सेम गोज विद दोस्तों अडानी विल्मर, क्योंकि देखिए कंपनी नो डाउट अपने फूड बिजनेस में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है। और कंपनी के दोस्तों जो एमडी और सीईओ हैं अंकुश मलिक साहब, उन्होंने भी ये कहा है कि भाई जो हमारा फूड बिजनेस है वो ईडेबल ऑयल बिजनेस से काफ़ी ज़्यादा अच्छा चल रहा है, ज़्यादा ग्रोथ कर रहा है। बट स्टिल जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आप समझिए अडानी विल्मर का दोस्तों करेंटली जो ओवरऑल जो आप कह सकते हैं ओवरऑल वॉल्यूम अकाउंट है 62% है ईडेबल ऑयल से दोस्तों, और लगभग लगभग आप कह सकते हैं कि जो वैल्यू है वो 76% है। यानी आप जो ओवरऑल वॉल्यूम बेच रहे हैं उसमें 72% आप कह सकते हैं, माफ कीजिएगा 62% आप कह सकते हैं कि वो ईडेबल ऑयल है, और जो वैल्यू है उसकी वो 72% है। बट हाँ, कंपनी का ये मानना है कि भाई देखिए करेंटली जो है जो ईडेबल ऑयल का बिजनेस है वो आने वाले समय में थोड़ा सा आप कह सकते हैं जो डिमांड है वो थोड़ी स्लगिश ही रहेगी। स्लगिश इन द सेंस दोस्तों मैं कहता हूँ कि करेंटली आप देखेंगे तो जब मैं इनका इंटरव्यू पढ़ रहा था, ये वाला नहीं जो करंट वाला नहीं, थोड़े समय पहले का, उन्होंने कहा था कि देखिए इतनी ज़्यादा इन्वेंट्री है ना कि वो काफ़ी लंबा चलने वाली है। और अब उनका ये मानना है कि शायद जो फाइनेंशियल 25 का फर्स्ट है, वहाँ से क्वार्टर फोर की मैं चर्चा नहीं कर रहा हूँ, वहाँ से कुछ आपको वैल्यू ग्रोथ देखने को मिलेगी। वरना करेंटली जो एडिबल ऑयल के प्राइसेस है वो बहुत ज़्यादा डाउन है दोस्तों, जिस कारण वॉल्यूम थोड़े अपटिक आपको शायद देखने को मिले, ठीक है। और एज अ कंपनी अडानी, आप, आप कहते हैं अडानी विल्मर अगर आप देखेंगे तो करेंटली जो उनका फूड बिजनेस है, कंपनी उसके ऊपर ही ध्यान देने की बात कह रही है। और कंपनी मान रही है कि लगभग करेंटली 20% का उसका कंट्रीब्यूशन है, आने वाले समय उसे एटलीस्ट 40% करेगी फूड फूड बिजनेस कंट्रीब्यूशन की बात कर रहा हूँ दोस्तों, आने वाले 3 से 4 सालों में। तो ये तो चर्चा ओवरऑल आप कह सकते हैं अडानी विल्मर को लेकर के हो रही है। तो ओवरऑल हमने क्या समझा, पहला कि भाई साहब स्पाइस बिजनेस में आने वाली कंपनी, दूसरा ये दोस्तों कि जो कंपनी है वो फूड बिजनेस में ज़्यादा फोकस कर रही है करेंटली। लेकिन एक बात हमको नहीं भूलनी पड़ेगी, आज भी जो मेजर चंक है वो एडिबल ऑयल से आता है। नो डाउट वॉल्यूम्स में थोड़ी बढ़ोतरी आपको देखने को मिल रही है क्योंकि प्राइस नीचे है, लेकिन मार्जिन में बड़ा डेंट है दोस्तों। ले दे करके लगातार दो क्वार्टर के लॉस के बाद कंपनी ने पिछले क्वार्टर में प्रॉफिट बुक किया था, प्रॉफिट शो किया था। देखना ये है कि जो क्वार्टर फोर के नंबर्स आने वाले हैं दोस्तों, उसमें कंपनी क्या करती है, कमाल करती है कि नहीं करती। और देखिए मैं बता दूं, मार्च क्वार्टर ना दिसंबर से तो काफ़ी ज़्यादा स्लगिश होता है, और इस बिजनेस को प्लीज़ ईयर ऑन ईयर हमको देखना पड़ेगा। और देखिए पिछले क्वार्टर में भले ही अगर आप देखेंगे कंपनी ने 200 करोड़ के ऊपर का प्रॉफिट बुक किया था, शो किया था, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस में आप देखेंगे तो उसमें भी गिरावट थी, ठीक है। और अडानी विल्मर ने जो सबसे बड़ा एलिफेंट इन द रूम का क्वेश्चन है कि भैया आप स्टेक सेल की बात क्या कर रहे हो, तो देखिए अडानी विल्मर ने जो मैंने आर्टिकल्स पढ़े हैं हर जगह एक ही बात चल रही है, अडानी जो है, अडानी ग्रुप जो है वो सेल करने के पीछे पड़ा हुआ है, उसको सेल करना है, लेकिन जो प्राइस उन्हें चाहिए वो उन्हें वो प्राइस मिल नहीं रही है, ठीक है। तो जब तक जिस प्रकार की उनको प्राइस चाहिए वो मिलेगी नहीं तब तक वो सेल करेंगे नहीं। हाँ, थोड़ा आप कह सकते हैं ठंडे बस्ते में चीज़ें चली गई हैं स्टेक सेल की, लेकिन उनकी जो मेंटालिटी की नहीं भी पूरी तरह सेल नहीं करना है वो अभी भी गई नहीं है। ये चीज़ को प्लीज़ से प्लीज़ अपने दिमाग में रखिएगा, क्योंकि आने वाले कुछ भी इस क्वार्टर में ही या अगले क्वार्टर में आपको ये शायद खबर आ जाए कि हाँ भाई प्राइस हम कह सकते हैं सेल होने वाला है, जो अडानी ग्रुप का जो आप कह सकते हैं स्टेक है इसमें, क्योंकि कंपनी कोर बिजनेस में बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है अपना आप कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए, और इसीलिए अपने इसमें अपना स्टेक सेल कर रही है। हाँ, लेकिन कंपनी ये कह रही है कि भाई देखिए हम ऐसे नहीं सेल करना चाहते जब तक कोई अच्छा स्ट्रैटेजिक पार्टनर नहीं मिल जाता और एक अच्छा प्राइस नहीं मिल जाता, हम सेल नहीं करेंगे। तो ये चीज़ एक चीज़ हो गई। अब बात कर लेते हैं क्या जो स्टॉक है दोस्तों अडानी विल्मर का वो 300 का लेवल तोड़ने वाला है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, स्टॉक कितना ज़्यादा वीक है, इसमें आपको एक चीज़ समझ में आएगी, अडानी ग्रुप के तमाम स्टॉक्स चले हैं दोस्तों, लेकिन अडानी विल्मर एक लौता ऐसा स्टॉक है जो अभी भी रेड में था दोस्तों। कंपनी ने 330 के लेवल को तोड़ के नीचे बैठा हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि जो 290 से लेकर के 310 का जो लेवल है दोस्तों, वो अडानी विल्मर के लिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल होने वाला है। और अगर इसमें बाज़ार की गिरावट का साथ मिलता है तो ये तोड़ेगा, इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और इतना तो आपको पता होगा ही कि भैया क्वार्टर फोर के नंबर आने वाले हैं, तो अगर आप फ्रेश Investment कर रहे हैं, ये चीज़ प्लीज़ ध्यान में रखिएगा कि क्वार्टरली नंबर से पहले अपनी पोजीशन को बहुत ज़्यादा ठोस कर लें। अपने मन में ये जान लें कि भैया देखिए, मैं तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए आया हूँ या लॉन्ग टर्म के लिए आया हूँ, अगर इतनी गिरावट होगी तो मैं स्टॉप लॉस कट करके निकल जाऊँगा, क्योंकि रिजल्ट में किस प्रकार के रिजल्ट आते हैं ये कोई भी नहीं बता सकता। सो प्लीज़ ये चीज़ अपने दिमाग में ज़रूर से ज़रूर रखिएगा दोस्तों। और Adani Wilmar as a stock, जैसा मैंने हमेशा कहा है, कंपनी ग्रोथ पाथ में है, कंपनी एक्विजिशन की बात भी कर रही है, कंपनी इनऑर्गेनिक ग्रोथ की बात करेगी भाई नए नए ब्रांड को हम एक्वायर करेंगे, लेकिन जब तक वो उनके स्ट्रैटेजिक जो गोल हैं उसके ऊपर वो फुलफिल नहीं करता, कंपनी बिल्कुल भी हड़बड़ाने वाली नहीं है दोस्तों। बट हाँ, आज भी उसकी जो वैल्यूएशन है अडानी विल्मर की, वो मुझे अभी भी परेशान करती है दोस्तों। और यही कारण है कि थोड़े दिन पहले जब स्टॉक 400 के आसपास गया था, मैंने साफ कहा था कि भाई देखिए, अगर शॉर्ट टर्म के लिए आए थे बहुत अच्छा मौका है निकलने का, आराम से निकल सकते हैं। स्टॉक अब वापस से 300 के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो हमको ये जानना है कि अडानी विल्मर में अभी कोई बहुत बड़ा मूव आएगा, ऐसा मुझे तो कतई नहीं लगता, बल्कि डाउन साइड रिस्क मुझे थोड़े से ज़्यादा कर लगते हैं, अनटिल अनलेस बाजार में बहुत तेज़ी आ जाए या कोई बहुत अच्छी खबर अडानी विल्मर के लिए आ जाए दोस्तों, ठीक है। तो एक छोटी सी एनालिसिस आपके साथ शेयर करनी थी, आपको कोई और बात बतानी हो अडानी विल्मर के रिलेटेड प्लीज़ comment बॉक्स में बताइएगा। चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।